नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अब ठंडी का मौसम जाने वाला है, यानी विंटर जाने वाला है और गर्मी अब आने वाली है, धीरे धीरे आना शुरू हो गई है। और जो महिला प्रेग्नेंट है उसके लिए काफ़ी समस्या खड़ी हो जाती है गर्मी के मौसम में, क्योंकि पहले तो वो प्रेग्नेंट होती हैं और दूसरा उनकी जो बॉडी का तापमान है वो काफ़ी ज़्यादा होता है दूसरों के हिसाब से, तो उन्हें गर्मी काफ़ी ज़्यादा लगती है। तो अगर आपकी भी डिलीवरी मार्च, अप्रैल और मई में होने वाली है तो आप एकदम सही वीडियो पे आई हैं और ये वीडियो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होने वाली है, क्योंकि इसमें जो टिप्स मैं बता रही हूँ, अगर इस टिप्स को आपने फॉलो कर लिया तो आपकी डिलीवरी में केवल अब दो से तीन मंथ बाकी हैं, आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने से कोई नहीं रोक सकता। देखिए दोस्तों, अगर आपके डिलीवरी में कोई कॉम्प्लिकेशन है तब तो कोई बात नहीं, आपको डॉक्टर पहले ही बता देगा कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी होगी या नहीं, क्योंकि डॉक्टर को हर महीने महीने अल्ट्रासाउंड करता है तो उसे हर चीज़ पता होता है। लेकिन आप कुछ बातें और कुछ भगवान की मर्जी ऐसी भी होती है कि डॉक्टर की भी बात फेल हो जाती है। तो आप मेरे वीडियो को ध्यान से और अच्छे से देखें और स्किप करके ना देखें तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी ज़रूर होगी। ये अलग की बात होती है दोस्तों कि आपका जो लेबर पेन स्टार्ट हो जाता है और उस समय आपको कोई कॉम्प्लिकेशन हो गया, जैसे कि आप जैसे आपका शिशु गर्भ में गंदा पानी पी लिया, या फिर आपका जो शिशु है मतलब धड़कन उसकी, आपका जो लेबर पेन आ रहा है उस हिसाब से उसकी धड़कन गिरने लगी, उसका धड़कन कम होने लगा, तो डॉक्टर को अगर अच्छा डॉक्टर है तो डॉक्टर को मजबूरन ही सीजर आपको करना पड़ सकता है। लेकिन अगर आपका भगवान नहीं चाहा तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी, जो मैं टिप्स बता रही हूँ, अगर वैसा करेंगी तो नॉर्मल डिलीवरी आसानी से हो जाएगी। देखिए मित्रों, इस समय आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेग्नेंट महिला को काफ़ी आलस आता है, तो आपको आलस सातवें महीने से ही दूर भगाना है, आपको आलस बिल्कुल भी नहीं करना है। इस समय आपको एक्टिव रहना है। एक्टिव रहने का मतलब ये है आप दिन भर बेड पर रेस्ट ना करें। आपको आलस आ रहा है तो आप अपने बच्चे के बारे में सोचें कि मुझे अपने बच्चे को अच्छे से इस दुनिया में लाना है, तो आप एक्टिव रहें, अपने घर का काम करें, थोड़ा ही काम करें लेकिन अपने घर का काम करें। इसके बाद आपको वॉक करना चाहिए। आप जितना पहले कर रही हैं, मतलब जितना आप पहले चार पाँच मंथ में कर रही हैं, उससे अब थोड़ा दस बीस मिनट आपको वॉक करना बढ़ा देना है, क्योंकि आठवें मंथ के लास्ट में आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन में आना शुरू कर देता है। इसके बाद आप उकड़ू अवस्था में बैठे। उकड़ू अवस्था में बैठने का मतलब जैसे इंडियन टॉयलेट का इस्तेमाल आप करती हैं ना, उस अवस्था में बैठे। उसके बाद आप स्क्वाटिंग करें, स्क्वाटिंग करें। इसके बाद आप बच्चे जैसे रेंगते हैं उस पोजीशन में होके आप अपने आप को थोड़ा होल्ड करें करें। इसके बाद आप सीढ़ियों पे थोड़ा चढ़ें और थोड़ा उतरें, हाँ, लेकिन वजन लेकर ना चढ़े और ना उतरे। जो सीढ़ियों की रेलिंग होती है उसको पकड़ पकड़ के धीरे से चढ़ें और धीरे से उतरें। ये सब काम आप जैसे स्क्वाटिंग कर रही हैं तो आप अपने से नहीं कर पा रही तो एक कुर्सी का सहारा ले लें, उससे करें। इससे आपको बहुत मदद मिलता है नॉर्मल डिलीवरी में। और आप सबसे पहले तो आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना ना भूलें। ब्रीदिंग एक्सरसाइज आपको करना ही करना है, क्योंकि जब डॉक्टर आपको पुश करने के लिए बोलेगा तो ये एक्सरसाइज आपको रामबाण उस समय काफ़ी रामबाण के समान आपको मतलब पुश करने में हेल्प करेगा और मदद करेगा। आप इस समय झाड़ू पोछा भी कर सकती हैं, कंफर्टेबल फील कर रही हैं तो आप थोड़ा दूर झाड़ू पोछा भी करें। ये भी आपकी पेल्विस एरिया को काफ़ी मजबूत बनाता था बनाता है, फ्लेक्सिबल बनाता है और नॉर्मल डिलीवरी में काफ़ी आपका हेल्प भी करता है। मैं सारी बातें इसलिए बता रही हूँ दोस्तों क्योंकि इस समय अब आलस का समय आ रहा है और जब आप आलस करेंगी तो आपको सीजर डिलीवरी ही होगी, नॉर्मल डिलीवरी भूल जाइए। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि आप आलस ना करें। हम लोगों को आलस, जो नॉर्मल बॉडी के लोग हैं उन लोगों को आलस आती है तो आप तो एक बच्चे की माँ बनने वाली हैं, तो आप आलस ना करें। तो ये तो हो गई मतलब जो क्या करना है आपको, क्या नहीं करना है। इसके बाद कुछ बात करते हैं खाने पीने के चीज़ों के बारे में। वैसे तो हमें पता है कि आपको हर चीज़ के बारे में सही नॉलेज और सही जानकारी होती है, लेकिन मेरा काम है आपको सही मार्ग पे ले जाना और सही बातें बताना, और क्या गलत है आपके लिए, क्या सही है, ये तो आपको पता हो। इस समय आपको प्रोटीन, कैल्शियम, फाइबर और आयरन युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन ज़्यादा मात्रा में करना है। आपको नाइन मंथ में आयरन का इस्तेमाल ज़्यादा करना है, यानी कि नाइन मंथ में जब आ जाएंगी सात मंथ से ही इसको शुरू कर दें। इसके लिए आप जो है हम लोगों के जो महिलाएं हैं उनके शरीर में खून की कमी बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि जब आपकी नॉर्मल डिलीवरी होगी तो जो ब्लड है वो ज़्यादा निकलता है। तो जब ज़्यादा निकलता है तो उस समय ऐसी आप ताकत वाली चीज़ें खाएं, आयरन, फाइबर, प्रोटीन खा ले पहले से ही, और कैल्शियम की आपको ब्लड की कमी ना हो। तो इस समय आपको पालक का ज़्यादा इस्तेमाल करना है, क्योंकि पालक पालक में भरपूर मात्रा में आयरन होता है। चुकंदर, खजूर, इन सब में आयरन भरपूर मात्रा में होता है, तो इसे आप खाने में अपने ज़रूर शामिल करें। इसके बाद आपको दूध, दलिया, संतरा ज़रूर मतलब खाना है। संतरे से जो विटामिन सी युक्त खाद्य पदार्थ है उससे आपके शिशु को और आपको काफ़ी मदद मिलता है। आपके शिशु के बाल की ग्रोथ अच्छे से होती है, नाखून की ग्रोथ अच्छे से होती है, यानी कि आपके लिए सब मिला जुला के काफ़ी हेल्पफुल होता है।
विटामिन सी का मतलब ये जो विटामिन सी युक्त खाद्य पदार्थ हैं। इसके बाद आप थोड़ा बहुत घी का भी इस्तेमाल करें लिमिट में। ये नहीं कि गर्मी का सीज़न है तो आप लिमिट में एक चम्मच या डेढ़ चम्मच खा सकते हैं, इससे आप ज़्यादा ना खाएं, नहीं तो आपको बेनिफिट की जगह आपको मतलब गलत रिएक्शन इसका भी मिल सकता है। तो आप थोड़ा बहुत आप खा सकती हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपको पानी 10 से 12 और 15 गिलास पीना ही पीना है। आपको जी नहीं कर रहा है तो भी पीना है। अगर पानी आप हो सके तो हल्का गुनगुना करके रख लें, वही पानी पिए तो आपको काफ़ी फ़ायदे मतलब फ़ायदा पहुंचाएगा नॉर्मल डिलीवरी के लिए। क्योंकि अब तो गर्मी का सीज़न आ गया तो कोई भी नहीं चाहेगा दोस्तों कि गुनगुना पानी पिए, लेकिन आप पिएंगी तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि आपको एमनियोटिक फ्लूइड की कमी न हो जाए। अगर आप पानी कम पिएगी तो आपको एमनियोटिक फ्लूइड की कमी हो जाएगी, जिससे कि आपका शिशु जो है पानी कम हो जाएगा तो नॉर्मल डिलीवरी आपको नहीं होगी। आप तरल पदार्थों का सेवन ज़्यादा मात्रा में करें, आपको तनाव नहीं लेना है। सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपको तनाव नहीं लेना है। इसके बाद आपको अच्छी नींद लेना है। आपको मोबाइल और जो लैपटॉप है उसको थोड़ा साइड में रख देना है, उसको थोड़ा इस्तेमाल कम करना है इस टाइम पर, और आपको सोना है। ये नहीं कि दिन रात मोबाइल चैटिंग करते रहें, जी नहीं, क्योंकि ये आपके और आपके शिशु के लिए नुकसानदायक है। इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आप अपने डॉक्टर के बारे में अच्छी से जानकारी और अच्छे से उसके बारे में वो क्या है कैसा है इकट्ठा कर लें। ये सबसे महत्वपूर्ण बात होती है मित्रों, क्योंकि कई डॉक्टर हैं जो जानबूझ के सीजर भी कर देते हैं। मैं सब डॉक्टर के बारे में नहीं बोल रही हूँ, लेकिन कई डॉक्टर ऐसे भी हैं। तो अपने डॉक्टर के बारे में अच्छे से जानकारी इस मतलब इकट्ठा कर ले, क्योंकि कई डॉक्टर जानबूझ के सीजर कर देते हैं। आजकल आम बात हो गया है, सीजर का चलन बहुत ज़्यादा हो गया है, तो आप इसके बारे में अच्छे से जानकारी ले लें। बहुत कम केस में सीजर होता है दोस्तों। दोस्तों जब आपका शिशु ठीक ठाक है तो अगर कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो सीजर करने का नौबत नहीं आता है। इसके बाद आप डीमोटिवेट नहीं होना है, आपको कोई आके कुछ बोल दिया तो आपको ये नहीं होना है कि मुझे हमसे नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो हो पाएगी। आपको मोटिवेट रहना है, डीमोटिवेट नहीं रहना है। आपको काम करते रहना है, अपना अपने काम पे ध्यान देना है, किसी के बातों के बेफिजूल बातों में नहीं पड़ना है। इसके बाद आपको नॉर्मल डिलीवरी होने से कोई नहीं रोक सकता है दोस्तों, कोई नहीं रोक सकता है। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट करना जरूर ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद, गॉड ब्लेस यू.